साइध ही कोई ऐसा बदनसीब हो जिसके फ्रेंड्स ना हो कभी आपने सोचा है कि अगर ये फ्रेंड्स ना हो तो ये लाइफ कितनी बोड़ी हो जाती है दोस्ती की कोई उम्र नहीं होती, दोस्ती का कोई मापडंड नहीं होता लेकिन दोस्ती के माइने तब पता चलता है जब आप उम्र के उस पायधान पे खड़े हो जब आपको केरियर बनाना पेहच जरूरी हो जाता है केरियर बनाना और मस्ती करना दोनों की उम्र सीमा एक होती है इसलिए ये कोई असमान बात नहीं है कि इस उम्र में आप बहक जाएं आपके दोस्त के पाच्चित और उनके वैवार से आप ये समझ सकते हैं कि आपके दोस्त आपके लिए सही हैं या नहीं अगर आपके दोस्त कुछ बातों पे आपसे discussion नहीं करते हैं तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप अपने सरकिल को अभी के अभी छोड़ते हैं यहां हम आपके साथ कुछ ऐसे topic पे चर्चा करेंगे और आपको ये बाते अपने दोस्तों के साथ चर्चा करनी हैं अगर वे इस topic पे बात करना नहीं चाहते या interest नहीं दिखाते हैं तो आप ये समझ जाए कि यह circle आपके लिए तो बिल्कुल भी नहीं है सबसे पहला topic आपको अपने दोस्तों के साथ share करना है business ideas के बारे में क्या आपके दोस्त आपके साथ business ideas से related कोई भी बातचीत करना चाहते हैं अगर नहीं करना चाहते तो आप खुद समझ दाने कि आपको क्या करना है Investment, क्या आपके दोस्ट आपके साथ investment को लेकर आपसे कुछ बातचीत करते हैं क्या आप उनके साथ investment को लेकर कोई बात करते हैं और अगर वो interest नहीं दिखाते तो आप खुद समझदार हैं कि आपको क्या करना है Fitness, क्या आपके दोस्ट आपके साथ ये चर्चा करते हैं आपके साथ Self Development को लेकर आपसे चर्चा करते हैं और अगर नहीं करते हैं तो आप खुद समझदार हैं कि आपको क्या करना है और सबसे आखरी में सक्सेस्फुल लोगों के बारे में क्या आपके दोस्त आपसे चर्चा करते हैं और अगर नहीं करते तो आप खुद समझदार है कि आपको क्या करना है दोस्ती और दोस्त जिन्दगी का एक अभिन्य अंग है इसके बगर जिन्दगी की कलपना नहीं की जा सकती लेकिन अच्छे दोस्त खुद के साथ आपको भी सपलता के उचाईयों पे ले जाते हैं आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के माध्यम से जरूर बताएं अगर आप यूटूब पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आप फेस्बूक पे इस वीडियो को देख रहे हैं तो पेज को लाइक जरूर कीजिएगा कॉंपोटीशन के इस दौर में सफलता के कदम जुमते रहिए और हमारे साथ जूरते रहिए और देखते रहिए न्यू डिजाइन स्टेशन